Hello and welcome back. So इस लेक्चर में हम आज डिस्कस करेंगे linear differential equation with constant coefficient. ठीक है, तो अभी तक आपने बहुत सारे लीनियर differential equation तो सॉल्व किए हैं। अब हम जो लीनियर differential equation की बात कर रहे हैं उसमें जो कोएफिशिएंट होगा उसका वो कांस्टेंट होगा। तो अब जो आप जनरल सॉल्यूशन निकालोगे वो किस तरीके से निकलेगा, जब आप complementary function plus particular integral को ऐड कर दोगे तो आपका जनरल सॉल्यूशन बनेगा। जनरल सॉल्यूशन निकालने के भी आपको बहुत सारे तरीके मालूम हैं, बट अभी जो हम differential equation सॉल्व कर रहे हैं और अगर उसका कौन, जो कोएफिशिएंट है वो कांस्टेंट होता है तो जो जनरल सॉल्यूशन निकालने का वो वे है वो इस तरीके से है, जहाँ पर ये जो होता है वो होता है हमारा कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन और ये होता है पर्टिकुलर इंटीग्रल। कुछ रूल्स होते हैं इनको सॉल्व करने के लिए, कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शंस को निकालने के भी कुछ रूल्स होते हैं एंड प्लस पर्टिकुलर इंटीग्रल निकालने के भी कुछ रूल्स होते हैं। इस लेक्चर में हम पहले डिस्कस करेंगे कि आप कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शंस ये कैसे निकाल सकते हो, देन सेकंड लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे कि आप पर्टिकुलर इंटीग्रल किस तरीके से निकाल सकते हैं। जब कोई भी differential equation है, आप ये दोनों चीज़ें उसकी निकाल लेते हो, complementary as well as particular integral, तो जब उन दोनों को आप ऐड कर देते हो लास्ट में तो आपको जनरल सॉल्यूशन मिलता है। तो पहले मैं आपको रूल्स बताऊंगी कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शंस निकालने के, फिर एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करूँगी। तो सबसे पहला केस है, अ, सबसे पहले हमें आपको कोई differential equation गिवन होगी, ठीक है, तो आपको उस differential equation का यूज़ करते हुए ऑक्सिलरी इक्वेशन बनानी है, ठीक है। तो सपोज़ करो आपके पास कोई भी लीनियर differential equation थी, हमने ऑक्सिलरी इक्वेशन बनाई। जब मैं आपको एग्जाम्पल समझाऊंगी तो मैं आपको बताऊंगी कि ऑक्सिलरी इक्वेशन किस तरीके से बनाते हैं, ठीक है। ऑक्सिलरी इक्वेशन निकालने के बाद हम लैम्डास की वैल्यू निकाल, रूट्स निकालते हैं, ठीक है। तो सपोज़ करो आपके पास lambda one, lambda two and so on, lambda n तक रूट्स आ गए, ठीक है। कितने भी रूट्स हो सकते हैं, depends upon the linear differential equation पर डिपेंड करता है ये चीज़। तो आपके पास लीनियर differential equation है, आपको क्या करना है, ऑक्सिलरी इक्वेशन बनाना है और वहाँ से उसकी हेल्प से हम क्या करेंगे, इन रूट्स की वैल्यू को निकालेंगे। तो केस वन अब यहाँ पर आता है।
केस वन में अगर ये जो केसेस हैं वो डिपेंड किस चीज़ पे कर रहे हैं कि आपके जो ये रूट्स होंगे लैम्डा वगैरह, इन पे डिपेंड करेंगे। फॉर एन एग्जांपल ये जो रूट्स आते हैं आपके lambda one, lambda two, lambda three, ये सारे कैसे हैं? रियल हैं एंड डिस्टिंक्ट हैं। ठीक है, ये केस वन है कि ये जो रूट्स आपके पास आए हैं ये सारे रियल रूट्स हैं, इसमें इमेजनरी रूट्स आपको नहीं मिल रहे और सारे डिफरेंट है, कोई वन है, कोई टू है, कोई थ्री है एंड सो ऑन, सारे डिफरेंट हैं। ठीक है, कोई भी सेम नहीं है। तो उस केस में जो आपका कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन बनता है वो क्या होता है? कांस्टेंट, सी सी वन कांस्टेंट है, e to the power exponential lambda one x, यहाँ पर लैम्डा वन आपका ये रूट होगा, ठीक है, plus c two e to the power lambda two x, अब कांस्टेंट आपको दूसरा लिखना है, लैम्डा वन लैम्डा टू, अब दूसरा रूट यहाँ पर लिखना है एंड सो ऑन, ऐसे लिखना है जितने भी रूट्स होंगे। तो लास्ट में c n constant e to the power lambda n x, ठीक है, इस तरीके से हम लिखेंगे। केस टू, अगर आपको कुछ रूट्स सेम मिल जाते हैं, आपको रूट्स जो हैं वो तो रियल तो मिल ही रहे हैं, बट कुछ रूट्स जो हैं वो सेम हो जाते हैं, तो उस केस में हम क्या करेंगे? तो c one plus c two, एक एक्स आपको लगाना है, then c two three x square and so on c m x to the power m minus one, क्योंकि यहाँ पर सी वन है तो एक भी एक्स नहीं, सी टू है तो सिर्फ एक एक्स है, सी थ्री है तो एक्स स्क्वायर है, मतलब एक लेस चल रहा है इसमें और इसमें एक लेस चल रहा है, तो जब सी एम होगा तो x to the power m minus one होगा। ओके, तो इस केस में ये आपका कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन होगा। अब यहाँ पर आप देखे, देखोगे तो एक्सपोनेंशियल लैम्डा वन आप एक्स लिख लो यहाँ पर, ठीक है। अब इससे क्या होगा, या फिर आप लैम्डा वन लिख लो या फिर लैम्डा एम लिख लो, कुछ भी लिख सकते हो, क्योंकि ये जो सारा हमने यहाँ पर लिखा है वो इक्वल रूट्स के लिए लिखा है। सपोज करो आपके इस तरीके से रूट्स आते हैं टू टू एंड थ्री, तो इसमें जो टू, ये जो दोनों रूट्स हैं वो आपस में सेम है, तो इन दोनों के लिए आप ये कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन लिखोगे और इस वाले के लिए आप ये, ये वाला थर्ड कॉम्प्लीमेंट्री जो फर्स्ट केस में मैंने डिस्कस किया है, इस तरीके से कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शंस बनाओगे। ओके, तो यहाँ पर c one plus c two x इस तरीके से चलेगा एंड होल ब्रैकेट यहाँ पे this multiply by lambda x, यहाँ पर वो जो इक्वल रूट आया होगा टू है तो यहाँ पर टू आ जाएगा, थ्री है तो यहाँ पर थ्री आ जाएगा एंड सो ऑन, यहाँ पर ई टू द पावर, यहाँ पर वो वैल्यू हम चेंज कर देंगे। नेक्स्ट आते हैं केस थ्री पर। केस जो थ्री है वो हमारा बेसिकली इमेजिनरी रूट्स के लिए है, क्योंकि अभी जो ऊपर हमने दोनों केसेस पढ़े वो हमारे रियल रूट्स के लिए थे। तो जो केस थर्ड है वो हमारा इमेजिनरी रूट्स के लिए है।
ठीक है, या फिर आप बोल लो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट्स, कॉम्प्लेक्स नंबर्स के लिए, ठीक है, या तो alpha plus iota beta conjugates भी आएंगे क्योंकि जो इमेजिनरी रूट्स आपके आते हैं वो प्लस माइनस करके आते हैं, ठीक है, मैं अभी वो चीज़ आपको बताऊंगी। तो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट टाइप के जो रूट्स आए अगर आपके पास आएंगे alpha plus minus iota beta type के, और ये जो सेकेंड केस था वो इक्वल रूट्स के लिए था, इक्वल रूट्स। तो अगर इमेजिनरी होता है रूट तो आप किस तरीके से लिखोगे, तो उसके लिए जो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन होगा e to the power alpha x c one cos beta x plus c two sine beta x, ठीक है। तो ये इस तरीके से कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन होगा अगर आपके रूट्स जो हैं वो इमेजनरी आते हैं, alpha plus minus iota beta इस टाइप का रूट होगा। तो यहाँ पर ये जो अल्फा होगा जो रियल पार्ट है और बीटा यहाँ पर इमेजनरी पार्ट है क्योंकि उसके साथ जो है आयोटा है, तो रियल पार्ट के लिए हमने एक्सपोनेंशियल यूज़ किया है। आपने केस वन केस टू में भी देखा होगा कि जब हम रियल पार्ट यूज़ कर रहे थे, रियल हमारे रूट्स आ रहे थे, उसके लिए हमने एक्सपोनेंशियल का यूज़ किया है। जब हमारे इमेजिनरी रूट्स आते हैं तो हम कॉस और साइन का यूज़ करते हैं। तो e to the power alpha x, ये रियल पार्ट यहाँ पर चला जाएगा, सी वन सी टू दो कॉन्स्टेंट लेने हैं आपको, और यहाँ पर ये जो बीटा लिखा होगा वो आपको यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो I hope rules जो है वो क्लियर हैं। तीन ही केसेस हो सकते हैं, या तो रूट्स, रूट्स जो है वो पहली चीज़, एक सेकेंड, ये जो आपके रूट्स आएंगे दो केसेस हो सकते हैं। सबसे पहले या तो रियल आएगा या तो इमेजिनरी रूट्स आएंगे, थर्ड और कुछ भी नहीं हो सकता। रियल आता है तो दो चांसेस और हैं, या तो वो सारे जो रूट्स आते हैं वो डिस्टिंक्ट आएंगे या फिर चांसेस हैं कि वो इक्वल भी आ जाएं, ठीक है। इमेजिनरी आएंगे तो आपको कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट की फॉर्म में मिलेगा। तो ये केसेस हैं और तीनों केसेस के लिए हमने रूल्स जो है वो पढ़ लिए। तो अब मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको इस चीज़ को समझाती हूँ। सो, यहाँ पर हमारे पास एक एग्जाम्पल है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि इसकी ऑक्सिलरी इक्वेशन आपको किस तरीके से बनानी है। ऑक्सिलरी इक्वेशन बनाने के लिए आपको लिखना है एम, यहाँ पे जो इसका ऑर्डर है वो है थ्री माइनस सिक्स, इसका ऑर्डर है टू, इसका ऑर्डर है one minus six whole bracket y, this is equals to zero. So ये होती है आपकी ऑक्सिलरी इक्वेशन। एम की जगह पे आप कोई और भी वैल्यूज, कोई और भी वेरिएबल रख सकते हैं, because हमें यहाँ पर एम की वैल्यू निकालनी है, लैम्डा भी रख सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो अभी मैं lambda one, lambda two, lambda three लिख रही थी ना, तो यहाँ पर अब जो मुझे रूट्स मिलेंगे वो m one, m two, m three type के मिलेंगे। सो आपके ऊपर है, लैम्डा लिखना चाहो तो आप लैम्डा भी लिख सकते हो। यहाँ पर जो आपके पास इसकी डिग्री आएगी वो इस पर डिपेंड करती है कि इस, इससे डिफरेंशियल का ऑर्डर कितना है। तो cube, square, one and six इस तरीके से। अब इसको आपको सॉल्व करना है और बेसिकली आपको एम की वैल्यू निकालनी है। थ्री, थ्री डिग्री है तो आप पहला रूट जो है वो हिट एंड ट्रायल मेथड के से निकाल सकते हैं, then synthetic method apply करके बाकी के दो रूट्स निकाल सकते हैं, ठीक है।
सो, आप रेंडमली वन के लिए चेक कर सकते हैं एम की कोई भी एक ऐसी वैल्यू जिसको हम यहाँ पर पुट करें और हमारा आंसर जो है वो ज़ीरो बन जाए। तो इसको जब मैं वन वन के लिए आप चेक कर सकते हो प्लस माइनस टू के लिए प्लस माइनस वन के लिए, ठीक है, इस तरीके से हम रेंडमली कुछ वैल्यूज़ के लिए चेक करते हैं और अब पहली, जो पहला रूट है उसको निकालने की कोशिश करते हैं। इफ़ मैं वन लेती हूँ तो सपोज़ करो ये हो जाएगा वन वन का cube one minus six one ही हो जाएगा। एम की जगह मैं वन रख रही हूँ okay eleven minus six so अब हम चेक करेंगे कि क्या ये इसका आंसर जो है वो ज़ीरो बन रहा है तो ये हो जाएगा आपके पास twelve minus twelve zero okay तो ज़ीरो बन रहा है। तो इस केस में जो पहला रूट है वो आपका ये बन जाएगा मतलब m minus one M की वैल्यू वन है तो आपका, आपके पास पहला रूट आ गया। जब आप फ़र्स्ट रूट निकाल लेते हो तो बाकी दोनों रूट्स आपके लिए निकालना इजी हो जाता है because हम सिंथेटिक डिवीज़न की हेल्प से बाकी दोनों रूट्स को निकाल सकते हैं डिवाइड करके भी निकाल सकते हो। सो, जो सिंथेटिक डिवीज़न का है वो वे ज़्यादा मुझे सिंपल लगता है तो किस तरीके से होगा? क्यूब का जो कोएफिशिएंट है वो है वन स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है वो है माइनस सिक्स और इसका जो कोएफिशिएंट है वो है इलेवन और यहाँ पर क्या है कांस्टेंट माइनस का सिक्स। इन केस कोई भी डिग्री अगर मिसिंग है, अगर क्यूब मिसिंग है तो उसकी प्लेस पर आपको कोई और नहीं लिखना, आप सिंपली वहाँ पर ज़ीरो मेंशन कर सकते हो। स्क्वायर का मिसिंग है, जहाँ पर भी जिसकी भी, जिसका भी कोएफिशिएंट या जो डिग्री मिसिंग है, अगर कोई कोएफिशिएंट नहीं है तो आप बेसिकली वहाँ पर ज़ीरो लिख सकते हैं। जो रूट हमें मिला था, रूट हमें क्या मिला था, m is equals to one मिला था, तो सिंपली आपको वो रूट यहाँ पर लिखना है। जो इसको सॉल्व करने का वे होता है वो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये फर्स्ट वाला एज इट इज़ नीचे लिखना है वन, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है तो so one into one one आ जाएगा और यहाँ पे आपको सिंपल सॉल्व करना है। माइनस सिक्स प्लस वन तो प्लस माइनस माइनस सिक्स में से वन गया फाइव, साइन ये लग जाएगा। इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे माइनस का फाइव, सिक्स आ गया, साइन कौन सा लगेगा positive, six into six, six आ गया, six minus six plus six zero आ गया, ठीक है। तो आपको अगर ये पता करना है कि आपने अपना सिंथेटिक डिवीजन जो है वो सही किया है या फिर नहीं, तो आपको इससे पता चल जाएगा। अगर आपका आंसर यहाँ पर ज़ीरो आता है तो आपका सिंथेटिक डिवीजन करेक्ट है। तो यहाँ से अब हम बाकी के दो रूट्स कैसे निकालेंगे, अब यहाँ पर हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, m square minus five m plus six is equals to zero. Basically ये हमारे कोएफिशिएंट्स होते हैं जो क्वाड जो नेक्स्ट हम इक्वेशन लिखने वाले हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन, उसके कोएफिशिएंट्स होते हैं ये, ठीक है। क्वाड्रेटिक इक्वेशंस के जो रूट्स हैं वो उसको निकालने के बहुत सारे वेज होते हैं। तो यहाँ पर हम splitting the middle term use करेंगे। सिक्स इंटू वन सिक्स है तो टू थ्री ज़ा सिक्स, सिंपल ये। तो थ्री एंड टू का यूज़ करते हुए हमें यहाँ पे फाइव बनाना है, तो सिंपली मैं थ्री प्लस टू कर सकती हूँ, और माइनस फाइव करना है तो मैं माइनस थ्री और माइनस टू यूज़ कर सकती हूँ। तो ये हो जाएगा m square Minus two m minus three m तो ये इन दोनों, ये जो माइनस फाइव एम है इसकी जगह minus two m minus three m लिख सकते हैं, plus six is equals to zero. यहाँ से एम कॉमन लिया तो एम माइनस टू हो गया, यहाँ से हम थ्री कॉमन ले सकते हैं तो यहाँ पे एम माइनस टू हो जाएगा, नेगेटिव साइन कॉमन लेंगे तो ब्रैकेट का साइन जो है वो चेंज हो जाएगा, तो यहाँ से m minus three m minus two is equals to zero. एक रूट आपका आ गया थ्री, एक रूट आ गया आपका टू। तो यहाँ पर अब हम वापस से ऊपर आ जाते हैं, हमने तीनों रूट्स पता लगा लिए हैं। तो इसकी जगह अब हमारे जो रूट्स होंगे m minus one, m minus two, m minus three, this is equals to zero, where m is equals to one है रूट, टू है एंड थ्री है। तो ये रूट्स जो आपको मिले हैं वो कैसे हैं, रियल हैं एंड डिस्टिंक्ट हैं, सारे आप आपस में अलग अलग हैं, कोई भी सेम नहीं है और सारे रियल रूट्स हैं। तो अब हमें इसका कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन निकालना है, तो किस तरीके से होगा, मैंने आपको फॉर्मूला बताया था सी लैम्डा वन, अब यहाँ पे हम एम ले रहे हैं तो एम वन एक्स लिख देती हूँ, plus c two e to the power m two x, यहाँ पर थ्री है तो हम थ्री तक ही लिखेंगे, एम थ्री एक्स। तो सी वन एम की वैल्यू वन तो सिर्फ एक्स आ जाएगा, एम की वैल्यू एम टू की value two, two x, m three की वैल्यू थ्री तो थ्री एक्स। ये आपका कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन का कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन आपका निकल गया, ठीक है। तो पर्टिकुलर इंटीग्रल अभी हम नहीं डिस्कस कर रहे हैं इस लेक्चर में, नेक्स्ट लेक्चर में उसको डिस्कस करेंगे। अब इसी तरीके से बेसिकली आपको ऑक्सिलरी इक्वेशन सॉल्व करनी है और रूट्स को पता करना है। फॉर एन सपोज अगर आपके पास m is equals to one, one, one and minus one आ जाता तो आप कैसे सॉल्व करते। तो जो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन था सबसे पहले मैं इन दोनों के लिए यूज़ करूँगी कि दो दोनों सेम है, तो c one plus c two x, अगर और होते तो c two, c three x square and so on लिखती जाती मैं, बट यहाँ पर दो ही हैं तो दो ही का यूज़ करेंगे। ई टू द पावर जो रूट सेम होता है वन, तो एक्स आ जाएगा simple, one into x is equals to x ही हो जाएगा, ठीक है, इसी तरीके से। प्लस अब ये जो डिफरेंट है इसके लिए हम अलग से यूज़ करेंगे ये सिंपल वाला, ठीक है। तो c one c two constant already use हो चुके हैं, तो मैं कोई और कांस्टेंट सी थ्री ले सकती हूँ, e to the power minus x, minus one into x करोगे तो माइनस एक्स ही आ जाएगा, तो सिंपली हम माइनस एक्स भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शंस का यूज़ करना है। एक लास्ट और अगर सपोज करो आपका जो रूट है, आपका जो रूट है वो आता है m is equals to minus one plus minus image complex conjugate root आता है, तो आप किस तरीके से करेंगे। अब मैंने आपको बताया था जो रियल पार्ट है वो एक्सपोनेंशियल में हम लिखते हैं, तो इसमें रियल पार्ट क्या है आपका माइनस वन बाई टू आपका रियल पार्ट है, और इमेजनरी पार्ट यहाँ पर आप देखोगे तो क्या है रूट थ्री बाई टू। आपको आयोटा नहीं लिखना, आयोटा सिर्फ आपको ये बताता है कि आपका जो रूट है वो कौन सा रूट आपका इमेजनरी है, सॉरी कौन सा पार्ट आपका इमेजनरी है, तो आयोटा सिर्फ ये बताता है, आयोटा को आपको कंसिडर नहीं करना। ये आपका रियल पार्ट हो गया ये आपका इमेजिनरी पार्ट हो गया। इन केस कभी, बट यहाँ पे इस केस में तो आपको मिल ही जाएगा ईजिली, ठीक है, क्योंकि जब आप रूट्स निकालोगे तो इसी फॉर्म में आपको मिलेगा। देन ये इमेजिनरी हो गया। ओके, नाउ आप इसका कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन आप किस तरीके से लिख सकते हो, e to the power alpha x लिखा था मैंने वहाँ पर, तो अल्फा की जगह जो अल्फा की वैल्यू है वो क्या है, माइनस का वन बाई टू, तो माइनस का वन बाई टू एक्स आ जाएगा। देन अब हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, C one cos beta x, beta की वैल्यू यहाँ पर है root three by two x plus C two sine, constant C one आप पहले यूज़ कर चुके हो तो दूसरा कोई कांस्टेंट साइन हमने सी टू यूज़ कर लिया, देन साइन वही सेम बीटा एक्स, ठीक है। तो इस तरीके से आप अगर आपका रूट जो है इमेजिनरी आता है तो आप लिख सकते हो। आई होप कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शंस किस तरीके से उसके रूट्स को, रूट्स को देखते हुए आपको अप्लाई करना है, कौन सा फॉर्मूला, ये क्लियर है। बट इफ़ अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हो। Thank you.